तो हमारे पार्लेमेंट के अंदर 43% पॉलिटीशन ऐसे हैं जिनके उपर क्रिमिनल चार्जेज हैं और उसमें से 29% ऐसे हैं जिनके उपर मडर, रेप, फिरोती ये सारे चार्जेज हैं और ऐसा नहीं है कि खाली MPZ हैं, हमारे MLA भी इसमें पीछे नहीं है अगर मैं 2015 Delhi election की बात करूँ, तो उसमें 70 में से 43 नेता ऐसे जीत के आये थे, जिनके उपर क्रिमिनल चार्जेज थे और अगर करन्ट की बात करें, तो 37 MLA ऐसे हैं जिनके उपर क्रिमिनल चार्जेज हैं और यह ऐसा नहीं है कि किसी ने आरोप लगा दिया या FIR है, यह वो चार्जेज हैं यह सुप्रीम कोट के अंदर फ्रेम हो चुके हैं मतलब पुलिस गई है, वहाँ पे उसको evidence confirm हुए, eye witnesses मिले हैं, यह वो चार्जेज हैं यह problem तो बहुत ही छोटी सी है, कि parties criminals को ticket ना दे और लोग criminals को vote ना दे लेकिन इस छोटी सी problem के लिए 1999 से लड़ाई चल रही है और अभी तक इसका solution नहीं हुआ 1999 में Association for Democratic Reform, जिसे ADR नाम से ज़्यादा जानते हैं लोग इनों ने जो भी criminals है पॉलिटिक्स में, इनके लिए एक PIL डाली डेली हाई कोट में और डेली हाई कोट ने उसको accept भी कर लिए जब डेली हाई कोट ने यह PIL accept की थी, तो यह चीज वहीं खतम हो गई थी यह जो नेता जीने हम जिदा के लाते हैं न, यह सब लोगों ने मिलके उस PIL के अगेंस में सुप्रीम कोट में अपील कर दी जब सुप्रीम कोट से भी इनकी अपील खारीज हो गई, तो हमें वो देखने को मिला जो हमने कभी नहीं देखा था यह सारी पार्टियां एक हो गई जब हमारे देख की security की बात आती है, उरी एटेक हो गया, बाला कोट हो गया, या हमले वाली situation बनती है तब भी यह पार्टियां एक नहीं होती, लेकिन इस चीज़ के लिए यह सारी पार्टियां एक हो गई थी इंडिया के कानून के इसाब से, जब तक किसी भी आदमी के उपर final judgment नहीं आता, तब तक वो बेकसूर है, उसी चीज का फायदा उठता है, अगर कोई IS pieces की त्यारी कर रहा है और उसके उपर criminal charges हैं, तो उसे offer letter नहीं मिलेगा, यहां तक कि clerk की job के लिए उसको दिक्कत आ जाए ऐसा candidate ढूनना, जिसका कोई criminal record नहीं हो, ADR की research के इसाब से, criminal candidate के chances तीन गुना जादा होते हैं, जीतने के clean candidate के मुकामे, एक criminal candidate, money और muscle power का perfect combo बन जाता है, party के लिए funding इखटी करनी हो, self financing, black money, campaigning के लिए finance इखटा करना हो, हर एक चीज में माहिर होते हैं, इसलिए political parties की यह पह neutrality बढ़ती गई, यह political parties की पहली पसंद मनते गए, parties की मजबूरी तो समझ में आती है, लेकिन caste और system failure की वज़े से, लोगों की भी मजबूरी बन जाती इनको vote देना, आज की date में, आज FIR करने के लिए भी आपको जुगार की जरूत होती है, लेकिन वहीं अगर आप अपनी caste वाले नेता के पास जाओगे, तो आपका काम हो जाएगा, थोड़ा बहुत आपका हिसाब किताब देखेगा, आपका काम कर देगा हो, तो यह जो system कमजोर है, यह मजबूर करता है लोगों को, इन लोगों को vote देने के लिए, और यह लोग पूरा ध्यान रखते हैं कि यह system एरिया की caste calculation कर लो, जो caste majority में है, उसका Robin Hood टाइप या बाहुवली टाइप एक नेता कर दो, जो system काम नहीं कर पा रहा है, वो काम तुम करने लगो, लोग तुम्हें vote देने लगेंगे, इन case अगर कोई जादा होशियार बन रहा है, या लोगों में जादा समाझ आ गई है, एक छोटा सा दंगा करा दो, लोगों की मजबूरी बन जाएगा तुम्हें vote करना, Center for Media Studies, CMS, इसके इसाब से last log सबा जो 2019 का था, उसमें 50,000 करोड से भी जादा पैसा involved था, पूरे वर्ड में इंडिया सबसे जादा पैसा खर्च करता है election में, USA से भी जादा, तो यार, तुम लोग एक जसा रागा लापते हैं, ये लोग कभी भी party funding में transparency आने ही नहीं देंगे, एक बार जब ये लोग power में आते हैं तो पूरा का पूरा system इनके हिसाब से चलता है, और जो पुलिस वाले इनके हिसाब से नहीं चलते हैं उनका transfer हो जाता है, 144 police officers एक लाख लोगों की security द देखा है, जिसके आगे पीछे IS, PCS, पुलिस वाले जी हजूरी कर रहे होते हैं, बहुत ही worse scene होता है हर साल reports आती है कि 75% से भी ज़्यादा लोगों को पुलिस पे भरोसा ही नहीं है, इंडिया एक लोटी ऐसी जगा है जहाँ पे पुलिस को देखके इंसान safe feel करने के बजा इंडिया की 65% आबादी 35 की age से नीचे है, जो हमारा लोगसभा है उसकी average age है 54 और राजसभा की age 63.5 है, एक दो case अगर छोड़ दें तो आम आत्मी के लिए politics में गुसने का रास्ता नहीं है, अगर आप Google पे search करोगा न top 10 young politicians, तो एक भी नाम उसमें ऐसा नहीं होगा जिसका कोई family से political connection ना हो, आजादी के बाद से 0.5% से भी कम politicians ने अपने बच्चों को आर्मी में भेजा है, वहाँ नहीं भेजते ही लोग, हम लोग इनसे manifesto में demand ही कहां करते हैं, हम तो बस religious मुद्य देखते हैं manifesto में और कुछ हो जाते हैं, इंडिया ने British parliamentary system adapt किया और उसमें एक ruling party का finance minister है, उसके paralleli एक opposition का भी finance minister assign हो जाएगा, और जो ruling party का finance minister है, उसकी activities को opposition का finance minister लोगों तक महुचाएगा, और इसी तरीके से हर department में होता है, और लोगों के लिए बड़ा beneficial रहता है, क्योंकि छोटे से छोटे काम के लिए हमारे इंडिया में बहुत सारी ministry involved रहती है, तो actual में किस नेता की गलती है, पता ही नहीं चल पाता है, इस तरीके के बहुत सारे concept हैं, जो हम लोगों को party से managerist हो में demand करने चाहिए, क्योंकि हम लोग तो हमेशा मंदिरों और मस्जीतों के लिए ही लड़ते हैं, ये सारी चीज एकदम से तो सही हो नहीं जाएंगी, लेकिन एक चीज हमारे हाथ में है, कि हम कम से कम किसी criminal को तो vote ना दे, और ऐसा तो होता नहीं कि सारे सारे line से criminal ही खड़े हो जाते हैं, हमें बस इतना करना है कि जो भी candidate criminal है, हमें बस उसे vote नहीं देना है, बले ही हो हमारी favorite party का हो, बले ही हो हमारी cast का हो, बस एक दो बार हमें ऐसे क करना, फिर इन लोगों पर ticket ही मिलना बंद हो जाएगा party उसे, जितनी research हम अपना mobile phone खरीदने में करते हैं, उसकी 10% research भी अगर हमें अपने candidate के बारे में कर ली, तो इक criminal जितने भी हैं, पार्लेमेंट में नहीं दिखेंगे, यह वहीं दिखेंगे जहां इनको होना चाहिए, लास्ट में एक ही question पर मैं इस conversation को end करूँगा, कि politics अगर समास सेवा है, तो salary क्यों और अगर नौकरी है, तो exam और qualification क्यों नहीं?